प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 16 नवंबर को पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का उद्घाटन करने उत्तर प्रदेश के सुल्तानपुर जिला पहुँच रहे हैं। पीएम के आगमन को लेकर एक तरफ जहाँ उत्तर प्रदेश सरकार, सुल्तानपुर जिले के प्रशासन और औद्योगिक विकास प्राधिकरण यानी यूपीडा की तरफ से तैयारियाँ चल रही हैं, तो वहीं सुल्तानपुर जिला अधिकारी द्वारा जारी किया गया एक आदेश लीक हो गया है। डीएम सुल्तानपुर रवीश गुप्ता द्वारा 6 नवंबर को जारी एक पत्र में लिखित आदेश दिया गया है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आगमन पर भारी भीड़ जुटाने के लिए 2000 बसों की व्यवस्था सुनिश्चित की जाए। सुल्तानपुर के डीएम ने यह आदेश रोडवेज के प्रबंध निदेशक को भेजा है। पत्र में यह भी साफ साफ लिखा है कि जो भी बसें आएँगी उनमें 70 प्रतिशत जनपद सुल्तानपुर से, 30 प्रतिशत जनपद अंबेडकर नगर और अयोध्या की होंगी। इन बसों में पीएम के सभा स्थल पर भीड़ को भरकर लाया जाने का काम किया जाएगा। सुल्तानपुर में 16 नवंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का उद्घाटन करेंगे और पीएमओ से जिलाधिकारी को निर्देश दिया गया है कि पीएम के आगमन पर सभा स्थलों में भारी से भारी भीड़ होनी चाहिए। पीएमओ के इस निर्देश के चलते अब आम जनता की गाढ़ी कमाई का सदुपयोग कर मोदी के आगमन पर दिखावटी भीड़ की व्यवस्था की जा रही है। सूत्रों की माने तो 400 किलोमीटर तक एक दिन का एक रोडवेज बस का खर्च करीब चौबीस हजार रुपए होता है। इस हिसाब से देखा जाए तो 2000 बसों के आवागमन में करीब 5 करोड़ का खर्च आएगा। राजस्व की क्षतिपूर्ति कौन करेगा, इसका जवाब कोई अधिकारी फिलहाल देने को तैयार नहीं है। डीएम रवीश गुप्ता का कहना है कि बसों की मांग जरूर की गई है, लेकिन यह कार्यक्रम उत्तर प्रदेश एक्सप्रेसवे औद्योगिक विकास प्राधिकरण यानी यूपीडा करा रहा है, इसलिए भुगतान भी वही करेगा। इधर औद्योगिक विकास प्राधिकरण यानी यूपीडा के प्रमुख अनिल पांडे का कहना है कि जिलाधिकारी के द्वारा बसों की जो डिटेल आएगी उसका पेमेंट होगा। यूपीडा कोई भी पेमेंट डायरेक्ट नहीं करता। एक तरफ तो प्रधानमंत्री मोदी के लिए दावा किया जाता है कि वह देश के सबसे चहेते और लोकप्रिय नेता हैं, उनकी रैलियों में जनता खुद ब खुद खींची चली आती है, लेकिन खुद पीएमओ द्वारा जारी इस तरह का आदेश कहीं ना कहीं यह जरूर बताता है कि देश के भीतर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता अब घट रही है, जिसके चलते सरकारी अमले को यह कदम उठाने पर मजबूर होना पड़ रहा है। गौरतलब है कि पीएम कुरेभार क्षेत्र के अरवल कीरी करवत गाँव के पास यूपीडा कैंप कार्यालय के सामने एक्सप्रेसवे का उद्घाटन करेंगे। इससे पहले रविवार 7 नवंबर की सुबह 9 बजे कार्यक्रम स्थल पर पहुँचे अपर मुख्य सचिव गृह अवनीश अवस्थी ने निर्माण कार्यों को जल्द पूरा किए जाने का निर्देश दिया और कार्यक्रम स्थल का निरीक्षण किया। पीएम की सभा स्थल के लिए किसानों की फसल काट दी गई। इसी कड़ी में जयसिंहपुर उप जिलाधिकारी अरविंद कुमार, तहसीलदार हृदयराम तिवारी व यूपीडा के जेई आरपी सिंह भी कार्यक्रम स्थल पर लगातार डटे हुए हैं। यूपीडा कैंप कार्यालय के सामने बनने वाले मंच की तैयारियों को लेकर किसानों की बोई गई धान की फसल काट दी गई है। जमीन को समतल करने का कार्य शुरू हो गया है। टेंट हाउस के कर्मचारियों ने मंच के लिए नापजोख भी शुरू कर दी है।